हेलो एवरीवन, सो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को हिंदी सुननी है और फिर वीडियो आप पॉज कर सकते हैं, उसको ट्रांसलेट करने की कोशिश कीजिए। आप किसी पेपर पे लिख भी सकते हैं इस चीज़ को, फिर आप मैच कीजिए कि आपका सेंटेंस कितना सही है कितना गलत है। और मैं इसमें यूज़ होने वाले बेसिक जो ग्रामर के रूल्स हैं वो बताता हुआ चलूँगा, ताकि आपको समझ में आए कि इस स्ट्रक्चर को अलग अलग सिनेरियोज़ में किस तरह से यूज़ करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला सेंटेंस है, दुनिया में सब कहते हैं कि पैसे के बिना जी नहीं सकते। ठीक है, अब एक चीज़ आपको बत, आ, मैं बता भी चुका हूँ, याद रखिए, कोई भी, ठीक है, ऐसी जो चीज़ होती है ना सब, मतलब कोई नहीं, no one, any one, every one, जो इस तरह की चीज़ें होती हैं ये हमेशा ना सिंगुलर ट्रीट होती हैं, हिंदी में भी इंग्लिश में भी। ठीक है, हर कोई बोलता है, कोई नहीं कहता है। सो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये चीज़ हमेशा सिंगुलर ट्रीट होती है। सो यहाँ पे बोला गया है दुनिया में सब कहते हैं, ठीक है, दुनिया में सब कहते हैं, तो जो सब है एवरी वन, इसके लिए हम एवरी वन लगाते हैं, ये भी सिंगुलर ट्रीट होता है। ठीक है, तो ता है ती है से समझ जाओ, प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, सिंगुलर के साथ डज लगता है, सिंपल सेंटेंस और डज छुप जाता है एक्शन के अंदर। So everyone in the world says, ठीक है, इस दुनिया में हर कोई कहता है या फिर इस दुनिया में सब कहते हैं, सिंगुलर ही ट्रीट होगा। Everyone in the world says कि दुनिया में सब कहते हैं कि पैसे के बिना जी नहीं सकते, that you can not live without money. ठीक है, अब लाइन हमने ये सुनी कि पैसे के बिना जी नहीं सकते, इसमें पर्सन नहीं है। हम कई बार होता है हिंदी बोलते टाइम जो पर्सन होता है ना उसको हम मेंशन नहीं करते। जैसे मेरे दोस्त ने मुझे कॉल किया और उसने मुझसे सिंपल सा पूछा क्या कर रहा है, सो यहाँ पे उसने तू, तुम, आप कुछ मेंशन नहीं किया। पर्सन हम कई बार हिंदी में मेंशन नहीं करते, लेकिन इंग्लिश में ज़्यादातर आपको पर्सन मेंशन करना होगा। कुछ कंडीशंस होती हैं जहाँ इंग्लिश में भी हम मेंशन नहीं करते हैं स्पोकन के अंदर, वो मैं आपको किसी और वीडियो में अलग से बता दूंगा, लेकिन इंग्लिश में मोस्टली पर्सन हम मेंशन करते हैं। सो कि पैसे के बिना जी नहीं सकते, मतलब आप पैसे के बिना नहीं जी सकते, that you can not live without money. अब नहीं सकते, सकने वाली जब बात चलती है, सकता है, सकती है, इसी से समझ जाओ कैन वाला सेंटेंस है। पूरा बना, दुनिया में सब कहते हैं कि पैसे के बिना जी नहीं सकते, everyone in the world says that you can not live without money, लेकिन ये कोई नहीं बताता। ठीक है, अब कोई नहीं, ये भी सिंगुलर ही ट्रीट होगा, ये भी सिंगुलर ही ट्रीट होगा। But no one tells, tell के अंदर एस क्यों लगा हुआ है, क्योंकि डज छुपा हुआ है, कोई नहीं बताता है। प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, सिंगुलर सेंटेंस में डज छुप जाता है, नेगेटिव हो या क्वेश्चन वाला हो तो डज बाहर आ जाएगा और एस या ई एस जो लगा हुआ है वो हट जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे बोलूँ कि ही डज नॉट टेल, तो यहाँ टेल लग जाएगा, लेकिन ही टेल्स, वहाँ पे सिंपल में एस ई एस लग जाएगा। बट नो वन टेल्स, लेकिन कोई नहीं बताता। नो वन अपने आप में ही कोई नहीं लेकर चलता है, ठीक है। तो अलग से नहीं के लिए कुछ लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। बट नो वन टेल्स कि बिना पैसे के कोई चैन से मर भी नहीं सकता। That no one can even die. अब हिंदी में जिस चीज़ के बाद भी आए, English में इवन उससे पहले लगेगा। ये छोटा सा रूल है, मैं आपको कई बार बता भी चुका हूँ। सो यहाँ पे कि पैसे के बिना कोई चैन से मर भी नहीं सकता, तो मरने के बाद भी आ रहा है तो इवन लगेगा डाई से, ठीक है, पहले। So even die, that no one can even die peacefully without money, कि पैसे के बिना कोई चैन से मर भी नहीं सकता। चैन से मतलब पीसफुली, आराम से, शांति से, वो वाला। मुझसे एक वादा कर, make a promise to me, ठीक है। सो प्रॉमिस करना किसी से होता है to make a promise to someone, ठीक है। सो व्हेन यू आर, आप किसी से जब कोई वादा कर रहे हैं, so you are making promise to someone, ठीक है, ऐसे हम बोलते हैं। तो मुझसे वादा करो, make a promise to me, ठीक है, make a promise to me, मुझसे एक वादा करो। मुझे नहीं पता तू कैसे जिएगा, मुझे नहीं पता तू कैसे जिएगा। दो सेंटेंस हैं इसके अंदर, प्रेजेंट इंडेफिनिट, फ्यूचर इंडेफिनिट। पहला है मुझे नहीं पता, मतलब मैं नहीं जानती, I don't know, I don't know तू कैसे जिएगा, हाउ यू विल लिव या फिर हाउ विल यू लिव, दोनों बिल्कुल ठीक हैं, ठीक है। स्पोकन के अंदर इस चीज़ को हम कई जगह इंटरचेंज कर देते हैं, लेकिन अगर आपको बिल्कुल ग्रामेटिकली समझना है so how will you live आएगा यहाँ पे। स्पोकन में आप हाउ यू विल लिव बोल सकते हो, ठीक है। तो मुझे नहीं पता तू कैसे जिएगा, I don't know how you will live, लेकिन जब तुझे मौत आए, मतलब क्या है इसका, जब तुझे मौत आए तो इसके पीछे मत भागने लगना कि आ, क्या लगेगा, कम आएगा, आने की बात चल रही है, ये कौन सा सेंटेंस है, इसको हम जब तुझे मौत आए so when the die will death will come, इस तरीके से वो सेंस मत लगाना। सिंपल सा इसको अपनी पहले सिंपल लैंग्वेज में, बुकिश लैंग्वेज में तोड़ लो। लेकिन जब तुझे मौत आए कि मतलब जब तू मरे, जब तू मरेगा, इस तरीके से। But when you die, but when you die, ठीक है, जब तू मरता है, ठीक है। ये चीज़ ना हम कई बार ऐसे बोल देते हैं कि भाई जब पहुंच जाए तो मुझे बता देना, so tell me once you reach. Future की ही बात करते हैं, लेकिन हम इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट के तौर पे बोल देते हैं कि जब तू पहुंच जाता है ना मुझे बता दियो। तो फ्यूचर की बात कर रहे हैं कि जब तू पहुंच जाए मुझे बता दियो, लेकिन हम स्पोकन में कैसे बोल देते हैं कि जस्ट अपडेट मी या फिर inform me once you reach, जब तू पहुंच जाए, इस तरीके से। सो, लेकिन जब तुझे मौत आए, बट व्हेन यू डाई, तब तू दुनिया के सबसे शक्तिशाली और सबसे अमीर इंसान बन के मरेगा। तब तू दुनिया का है, ये ये के नहीं है, का है। तब तू दुनिया का सबसे शक्तिशाली और सबसे अमीर इंसान बन के मरेगा, ठीक है। सो सिंपल सेंटेंस है, ये मुश्किल नहीं है। Then you will die, future indefinite sentence है। Then you will die, कि तब तू मरेगा, as the most important and richest person in the world. अब देखिए एज का जो मतलब होता है ना, यहाँ पे सिंपल अगर एज कहीं लगा हुआ है, इसका मतलब है के रूप में, ठीक है। जैसे कि मैं बोलूँ कि I will come in the party as teacher, कि मैं टीचर बन के आऊँगा, उस तरीके से कि मैं टीचर बन के आऊँगा, टीचर के रूप में आऊँगा, ठीक है। So why are you behaving as like that, कि तुम उस तरीके से क्यों व्यवहार कर रहे हो, तो मतलब उस रूप में, ठीक है। एज का यूज़ इस तरीके से होता है। So then then you will die as the most important and richest person in the world, तब तो दुनिया के सब का सबसे शक्तिशाली और सबसे अमीर इंसान बन के मरेगा। तुम्हारी कसम माँ, मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे बन के मरने वाली बात आ रही है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बनूँगा वाली बात आ रही है। तो जब हम कोई चीज़ इस तरीके की बात होती है ना, कोई चीज़ बनना, कोई चीज़ होना, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, ऐसी जगहों पे हम विल, वो सॉरी बी या बिकम, इन चीज़ों का यूज़ करते हैं, ठीक है, कि तुम मेरे दोस्त नहीं बन सकते, you can not be my friend, ठीक है, इस तरीके से। एक दिन मैं अमीर बनूंगा, one day I will be rich, या फिर one day I will become rich, इस तरीके से। सो तुम्हारी कसम माँ, स्वेयर टू यू मॉम, ठीक है, स्वेयर टू यू, तुम्हारी कसम माँ, I will be the richest man in the world, मतलब मैं बनूंगा या फिर मैं होऊंगा, तो दोनों के सेंस में बी का यूज़ कर देते हैं, ठीक है। कमरे में कोई हो सकता है, someone can be in the room, ठीक है, तुम अमीर बन सकते हो, यू कैन बी रिच, ठीक। ये वीडियो देख के तुम फ्लुएंट uh, हो सकते हो या बन सकते हो। So by watching this video you can be fluent in English, इस तरीके से। सो तुम्हारी uh, तुम्हारी कसम माँ, मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनूंगा। Swear to you mom, I will be the richest man in the world. अब ये थोड़ा मूवी आगे चली गई है, वहाँ पे आया है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। सो सिंपल बोलते हैं इसको, हाउ डेयर यू, ठीक है, हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुमने हिम्मत कैसे की, सो हाउ डेयर यू. अब ये कह रहा है कि तुम कितनी गोरी हो, how fair you are, how fair you are. अब देखिए यहाँ पे भी क्या करा, हाउ फेयर आर यू, ये चीज़ होनी चाहिए थी, लेकिन हाउ फेयर यू आर, जैसे हम कई बार बोलते हैं ना हाउ क्यूट ही इज़. अब आप ध्यान से समझो, मैंने बोला हाउ क्यूट ही इज़, तो कितना क्यूट ही इज़ ये है इस तरीके से, ठीक है। So he is so cute, ठीक है, वो वाला सेंस है। हाउ क्यूट ही इज़, कितना क्यूट है। सो हाउ का जो यूज़ होता है ना, एक तो कैसे, कि हाउ टू डू इट, कि कैसे करें, एक होता है कितना, वो वाला जो सेंस होता है ना कि आ, तुम्हारा घर कितना दूर है, so how far your home is, कि तुम्हारा घर कितना दूर है, इस तरीके से कितने के लिए भी यूज़ करते हैं, कितना टाइम और लगेगा, how much time will it take, ठीक है, ऐसे। सो <clears throat> तुम कितनी गोरी हो, हाउ फेयर यू आर.
तुम सब लोग क्या देख रहे हो, चलो मारो उसे। So what you all are looking at, ठीक है, what you all are looking at, कि तुम सब क्या देख रहे हो। अब लुक के साथ ना आप सिर्फ लुकिंग, आप यहाँ तक भी लगा सकते थे कि what you all are looking, कि तुम लोग क्या देख रहे हो, ये भी सही है, लेकिन लुक के साथ ना एट का यूज़ करना आप शुरू करो, वो चीज़ ना एक बहुत अच्छा एक सेंस लेकर चलता है और बहुत अच्छा इंप्रेशन भी डालता है, ठीक है। I am looking at this, कि मैं इसकी ओर या इस पर देख रहा हूँ। सो किसी चीज़ पर देखना, किसी चीज़ को देखना, सो वहाँ पे एट का यूज़ ये होता है। So what you all, you all मतलब तुम सब लोग, तुम सब, इस तरीके से। So what you all are looking at, तुम सब लोग क्या देख रहे हो, चलो मारो उसे, कम ऑन बीट हिम। अब देखिए कम ऑन और यहाँ पे लेट्स, छोटी सी चीज़ है, ध्यान रखना, मैंने ये चीज़ बताई हुई है, चलो खेलते हैं, लेट्स प्ले, ठीक है। तो ऐसी जगह पे जहाँ पे मैं भी इन्वॉल्व हो रहा हूँ, मैं खुद भी इन्वॉल्व हो रहा हूँ, ऐसी जगह पे तो हम लेट का यूज़ करेंगे ही करेंगे। लेकिन जब वहाँ पे ऐसा होता है ना कि जहाँ पे मैं इन्वॉल्व नहीं हो रहा हूँ, मैं अपने दोस्तों से कह रहा हूँ कि यार चलो खेलो, ठीक है, सो वहाँ पे लेट्स नहीं लगाऊंगा मैं, वहाँ पे मैं कम ऑन लगाऊंगा, ठीक। अगर मैं इन्वॉल्व हो रहा हूँ तो मैं लेट भी लगा सकता हूँ, कम ऑन भी लगा सकता हूँ। लेकिन अगर यहाँ पे मैं इन्वॉल्व नहीं हो रहा और मैं किसी दूसरों को बोल रहा हूँ तो वहाँ पे कम ऑन ही लगाओ, लेट मत लगाओ। लेट में मैं खुद भी आ जाता हूँ, ठीक है। लेट्स प्ले अ गेम, चलो एक खेल खेलते हैं, तो उसमें तो मैं खुद भी आ गया। लेकिन, uh, come on guys, uh, come on guys, uh, do like, uh, मैं कुछ भी बोल लूँ कि come on guys beat him, कि चलो यार इसको पीटो, उसमें मैं इंक्लूड नहीं हूँ। Come on guys play well, come on guys show some energy, ठीक है। तो मतलब तुम, मैं, मैं दूसरों से बोल रहा हूँ कि कुछ एनर्जी दिखाओ, अच्छा खेलो, इस तरीके से, मैं, मैं वहाँ खुद में नहीं हूँ। अब ये कह रहा है तो मैं क्या कह रहा था, so what was I saying, तो मैं क्या कह रहा था। सिंपल सेंटेंस है, कौन सा सेंटेंस है ये आपका प्रेजेंट, सॉरी आपका ये है पास्ट कॉन्टीन्यूअस, कि मैं क्या कर रहा था, मैं क्या कह रहा था, तुम ये कर रहे थे, तुम वो कर रहे थे। सो वॉज वर का यूज़ होता है और आई एन जी लगता है। तो मैं क्या कह रहा था, so what was I saying. अब ये कह रहे शायद बैंगलोर में आज तुम्हारा पहला दिन है, ठीक है। Maybe today is your first day in Bangalore, simple sentence है, इसमें क्या ही बताऊँ मैं, ठीक है। सो मे बी एक तो होता है से एक वर्ड, मे बी के बीच में कोई स्पेस नहीं होता है। एक होता है मे और बी के बीच में स्पेस होता है, वो दोनों अलग-अलग तरीके से यूज़ होते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई हुई है इस चीज़ के ऊपर, आप वो जाके देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, ठीक है। सो शायद बैंगलोर में आज तुम्हारा पहला दिन है, maybe today is your first day in Bangalore. तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ, ठीक है। So you don't know who am I. अब यहाँ पे हु एम आई की जगह हु आई एम भी लिख सकते हो स्पोकन में, लिखने के तौर पर तो फिर हु एम आई ही आएगा, लेकिन you don't know who I am, ऐसे भी हम बोलते हैं, ठीक है। यू डोंट नो, तुम नहीं जानते। हु एम आई, मैं कौन हूँ। अब देखिए तुम नहीं जानते, ये तो आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस हो ही गया, ठीक है। डू डज का यूज़ कि यू डोंट नो, तुम नहीं जानते। हु एम आई, मैं कौन हूँ, यहाँ पे कोई एक्शन नहीं हो रहा है, प्रेजेंट का सेंटेंस है लेकिन कोई एक्शन नहीं हो रहा है। सो इज एम आर लगेंगे। ये चीज़ मैंने बताई है कि अगर एक्शन नहीं है और प्रेजेंट की बात चल रही है सो इज एम आर वहाँ पे भी लगता है। तो मैं कौन हूँ, इसमें कोई एक्शन नहीं है, सो हु एम आई, आई के साथ एम लगता है। जानने के बाद भागना और छुपना मत, ठीक है। अब आफ्टर या बिफोर, इस चीज़ के बाद जो एक्शन आता है ना उसमें आई एन जी लगता है, मोस्टली लगता है, मोस्टली लगता है, ठीक है। After playing the game, game खेलने के बाद, okay, before playing the game, before studying, खेलने से पहले, पढ़ने से पहले, इस तरीके से। सो जानने के बाद आफ्टर गेटिंग टू नो, अब गेट टू नो आप लगाना शुरू करो, सिर्फ नो लगाना शुरू मत करो, ठीक है। मतलब एक तो होता है मैं जानता हूँ, आई नो, लेकिन जब हम ये बोलते हैं ना मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ, जानने के बाद, जानने से पहले, उसको जाने बिना, ठीक है, like without getting to know him, इस तरीके से आप गेट के गेट के साथ नो का यूज़ करना शुरू करो इस तरह की जगहों पे। तो यहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते थे आफ्टर नोइंग, ये भी लिख सकते थे कि जानने के बाद, लेकिन अच्छा थोड़ा सा साउंड करेगा आफ्टर गेटिंग टू नो, जानने के बाद भागना और छुपना मत, don't run and hide, hide होता है छुपना, डोंट रन एंड हाइड। मेरे पापा तुम्हें कहीं से भी ढूंढ लेंगे, ठीक, फ्यूचर इंडेफिनिट सेंटेंस है, सिंपल। मेरे पापा तुम्हें कहीं से भी ढूंढ लेंगे। पहले आप इतना बनाओ कि मेरे पापा ढूंढ लेंगे, इतना बनाओ पहले, मेरे पापा ढूंढ लेंगे, माय फादर विल सर्च, ठीक है। एक तो होता है ये, लेकिन एक होता है तो सर्च हो गया वैसे ढूंढना, लेकिन सर्च की जगह ना आप फाइंड का जब यूज़ करोगे तो मतलब किसी पर्टिकुलर चीज़, सर्च का मतलब तो ये होता है कि भाई मतलब मैं वैसे ही कुछ चीज़ ढूंढ रहा हूँ, ठीक है, छोटी सी जगह पे, कि एक छोटी सी जगह पे मैं कोई चीज़ ढूंढ रहा हूँ, तो दैट इज़ सर्चिंग। लेकिन फाइंड करने का मतलब होता है खोजना, खोजने वाला जो सेंस आता है वो फाइंड में आता है। तो मेरे पापा तो मैं कहीं से भी ढूंढ लेंगे, so my father will find you, ठीक है, कहीं से भी, फ्रॉम एनीवेयर, एनीवेयर का मतलब कहीं, ठीक है, सो कहीं से भी, फ्रॉम एनीवेयर, तो मेरे पापा तुम्हें कहीं से भी ढूंढ लेंगे, my father will find you from anywhere. मुझे भागने मतलब भाग जाने की आदत नहीं है, ये भागने जाने नहीं है, ये है मुझे भाग जाने की आदत नहीं है। अब एक तो होता है भागना, सिर्फ भागना, उसमें वो तो आता है रन, ठीक है। एक होता है दूर भाग जाना, तो वहाँ पे अवे लग जाता है, ठीक है। ऐसे ही चलना भी लगता है कि why are you walking away, कि तुम चल के दूर क्यों जा रहे हो, मतलब अगर कोई तुमसे चल के दूर जा रहा है, so why are you walking away, ठीक है, तुम क्यों चल रहे हो, क्यों जा रहे हो, वो वाला सेंस होता है। सेम यहाँ पे भागने का मतलब है दूर भाग जाना, तो मुझे भाग जाने की आदत नहीं है, I don't have a habit of running away, ठीक है, I don't have a habit of running away, भाग जाने की, ठीक है। अब जब आई एन जी लगता है ना ऐसी चीज़ों में, सिंपल सी चीज़ों में, जैसे playing is good for health, तो उसमें ना, खेलना, जाना, आना, वो वाला सेंस लग जाता है कि खेलना सेहत के लिए अच्छा होता है, playing is good for health, ठीक है।
सो सेम यहाँ पे बोला मुझे भाग जाने की आदत नहीं है, I don't a habit, I don't have a habit, कि मैं आदत नहीं रखता हूँ, वो वाला सेंस है ये, I don't have a habit. So आदत होने को ना हैव अ हैबिट ही, ही बोलते हैं, ठीक है। I have a habit of making videos, मुझे वीडियोस बनाने की आदत है। I have a habit of singing, ठीक है। आई लाइक सिंगिंग, एक तो तरीका ये हो गया बोलने का कि मुझे गाना गाना पसंद है, लेकिन अगर मैं बोलूँ कि मुझे गाना गाने की आदत है, so I have a habit of singing, इस तरीके से। सो, मुझे भाग जाने की आदत नहीं है, I don't have a habit of running away. मैं तुम्हारे पापा से भी अच्छी तरह तुम्हारी देखभाल करूँगा, ठीक है। कंपैरिजन जब भी आता है तो टी एच ए एन वाला देन लगता है। मैं तुमसे लंबा हूँ, I am taller than you, ठीक है। मैं तुमसे अच्छा हूँ, I am better than you, इस तरीके से। तुम मुझसे अच्छे हो, you are better than me, या फिर नेगेटिव चीज़ हो कि तुम मुझसे भी बुरे हो, ठीक है, so you are worse than me, ऐसे। सो मैं तुम्हारे पापा से भी अच्छी तरह तुम्हारी देखभाल करूँगा, इसको बनाओ। सो देखभाल करना क्या होता है, टेक केयर, ठीक है। अब टेक केयर के साथ ना ऑफ लग जाता है जब किसी की देखभाल करने की बात आती है, like I am taking care of my mom, मैं अपनी मम्मी की देखभाल कर रहा हूँ, इस तरीके से। So I will take care of you, मैं तुम्हारी देखभाल करूँगा, I will take care of you better than your father, तुम्हारे पापा से भी अच्छी तरह से, ठीक है। तो कंपेयर किससे कर रहा है, पापा से, तो यहाँ इसलिए बेटर देन का यूज़ होगा। So I will take care of you better than your father, मैं तुम्हारे पापा से भी अच्छी तरह तुम्हारी देखभाल करूँगा। लगता है वो इस शहर में नया है, आई थिंक, ठीक है, कैसे लगता है, सोचने से लग रहा है ना। So I think he is new to this city, कि वो इस शहर के लिए नया है। सेंस तो ये वाला बनेगा कि वो इस शहर के लिए नया है, लेकिन अगर आप बोलो कि आई थिंक ही इज़ इस शहर में नया है, I think he is new to this city, या फिर आप ऐसे ही बोल सकते हो I think he is new in the city, लेकिन he is new in the city ये एक बहुत ही पुराना सा हो गया, थोड़ा अच्छा सा अगर सीखना हो, so I think he is new to this city. अगर आपको कहीं पे बोलना भी हो ना कि यार मैं इस शहर में नया हूँ, so I am new to this city, अब मैं इस कॉलेज में नया हूँ, I am new to this college, यार मैं इस लोकेशन में ना, मैं इस लोकेशन को ज़्यादा जानता नहीं हूँ, इस मोहल्ले को ज़्यादा जानता नहीं हूँ, so I am new to this location. इस तरह से आप बोलते हैं कि किसी चीज़ में नए हो आप, so new, you are new to something. जैसे कि कोई गेम खेल रहा है आपका दोस्त और मैं फर्स्ट टाइम खेल रहा हूँ, मैं उसको बोलूँ यार I am new to this game, कि भाई मैं इस गेम में नया हूँ, वो वाला सेंस होता है। सो लगता है वो इस शहर में नया है, I think he is new to this city. अकेले ही उसने हमारे सभी लड़कों को पीट दिया है। अब या है ये है से समझ जाओ कि ये कौन सा सेंटेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट, हैज़ हैव का यूज़ होता है और थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है। सो अकेले ही, यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़ आपको सीखने को मिलेगी। अकेले ही का मतलब हम English में हम बोलते हैं सिंगल हैंडेडली, ठीक है, मतलब एक ही हाथ से, अकेले ही, वो वाला सेंस होता है। हिंदी में हम ऐसे ही बोल देते हैं कि उसने अकेले ही ये चीज़ कर दिया, English में इस चीज़ के लिए यूज़ हम करते हैं या तो आप ऑल अलोन लगा दो, ऑल अलोन भी लगा सकते हो, लेकिन वो थोड़ा पुराना हो गया। कुछ अगर नया सीखना है तो दैट इज़ सिंगल हैंडेडली, कि यार मैंने अकेले ही सारा काम निपटा दिया। So I single handedly completed the whole work. Simple sentence इस तरीके से बनाओ, ऐसे आप प्रैक्टिस करो और सेंटेंसेस बनाने की। सो, अकेले ही उसने हमारे सभी लड़कों को पीट दिया। Single handedly he has beaten all our boys, all our boys, हमारे सभी लड़कों को। हे भगवान, तुमने ड्राइवर को भी पीट दिया। O God, you have beaten the driver too. Also भी लगा सकते हो कि you have beaten the driver also, ठीक है। ये कौन सा सेंटेंस है? प्रेजेंट परफेक्ट ही है, ठीक है, कि या है, जी है, ऐसे चुका है कि तुम ड्राइवर को भी पीट चुके हो, तुमने ड्राइवर को भी पीट दिया है, वो वाला सेंस आएगा। So you have beaten the driver too, ठीक। ड्राइवर के कपड़े मुझ पर कैसे, अब ये कैसी नहीं है, कैसे है ये, कि ड्राइवर के कपड़े मुझ पर कैसे लग रहे हैं, ठीक है। How is the driver's attire looking on me. अब अटायर का मतलब होता है वेशभूषा, ठीक है। जैसे किसी भी, आ, जैसे मैं बोलूँ कि साउथ इंडियन जो लोग हैं, अब जैसे हमारे उसमें होता है ना कि सब ट्रेडिशनल अटायर में आएंगे, तो मतलब ट्रेडिशनल कपड़ों में आएंगे। तो साउथ इंडियन जो लोग हैं जैसे लुंगी पहनते हैं, ऊपर शर्ट पहनते हैं, so that is the attire of the South Indian people, ठीक है। इस तरह से है कि, अ, हरियाणा में लोग पगड़ी पहनते हैं, कुर्ता पजामा पहनते हैं। So all these things come under attire, ठीक। सो ड्राइवर के कपड़े मुझ पर कैसे लग रहे हैं, फिर ड्राइवर की वेशभूषा मुझ पर कैसी लग रही है। So how is the driver's attire looking on me, present continuous sentence है। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की। तो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, इसके लिए तो सिंपल है ही, हाउ डेयर यू, ठीक है। अब क्या करने की, how dare you to talk to me like that, इस तरह से बात करने की, ठीक है। So don't you dare to talk to me like that, हिम्मत मत करना मुझे इस तरह, मुझसे इस तरह से बात करने की। Don't you dare to play, खेलने की हिम्मत मत करना, ये वाला सेंस है। सो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह बात करने की, how dare you to talk to me like that. तुम मेरे सामने खड़े होने के लायक भी नहीं हो, ठीक है। तुम मेरे सामने खड़े होने के लायक भी नहीं हो। अब लायक जो वर्ड है ना, लायक, इसके लिए हम जो वर्ड यूज़ करते हैं दैट इज़ वर्थ, ठीक है, वर्थ। सो अगर कोई चीज़ किसी चीज़ के लायक है नहीं है तो दैट इज़ वर्दी, ठीक है, वर्दी। अगर मैं बोलूँ कि यार इसकी कीमत या फिर ये इस इतने पैसों के लायक नहीं है, ठीक है, so it doesn't worth, like it doesn't worth of this much amount, ठीक है, दिस मच अमाउंट ऑफ मनी या फिर दिस मच अमाउंट, इस तरह से बोलेंगे। तो यहाँ ये कह रही है तुम मेरे सामने खड़े होने के लायक भी नहीं हो, you are not even worthy, ठीक है, you are not even worthy. अब लायक भी, तो लायक के बाद भी आया तो इवन आएगा लायक से पहले, मतलब वर्दी से पहले। You are not even worthy of standing in front of me, ठीक है, तुम मेरे सामने खड़े होने के लायक भी नहीं हो।
ऑफ स्टैंडिंग की जगह आप टू स्टैंड भी लगा सकते हो। You are not even worthy to to stand in front of me. ज़रूरी नहीं है कि आप इसी तरीके से बनाओ, अलग अलग तरीके से बना सकते हो। कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो कि सर हमने इस तरह से बनाया, क्या ये सही है गलत है, ठीक है। सो अगर मैं बोलूँ कि यार ये कोल्ड ड्रिंक की बोतल लायक नहीं है ख़रीदने के, so this bottle of the cold drink is not worthy, ठीक है, वर्दी ऑफ बाइंग या वर्दी टू बाय, ठीक, या फिर this this cold drink बोतल is not worthy of being used, कि इस्तेमाल किए जाने के लायक नहीं है। आप अलग अलग तरीके से अलग अलग सेंटेंस बनाओ, कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछो, मैं आपको बताता रहूँगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, कमेंट बॉक्स में जाओ, मुझसे पूछो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, नए हो लाइक और सब्सक्राइब दोनों करो। Thank you.